दिल्ली के लोगों की उम्र 12 वर्ष कम हो रही है, आखिर क्यों? क्या प्रदूषण की वजह से? दोस्तों, प्रदूषण को कम करने का एक नायाब तरीका क्या है? दिल्ली में पहली बार 20-21 नवंबर को कृत्रिम बारिश हो सकती है। दिल्ली की हवा जहरीली है, इस वजह से कृत्रिम बारिश किए जाने का प्रावधान किया जा रहा है। आखिर कृत्रिम बारिश क्या होती है? क्लाउड सीडिंग तकनीकी से होती है। एयरक्राफ्ट के जरिए केमिकल मिक्सचर का छिड़काव आसमान में हजारों फीट ऊपर किया जाता है। सिल्वर आयोडाइड और अन्य केमिकल से मिलाकर एक मिक्सचर बनाया और छिड़का जाता है। केमिकल मिक्सचर के कण बादल में जाते हैं और उनके इर्द गिर्द कंडेंसेशन संघनन होता है, जिससे एक बूंद तैयार होती है और बरसात होती है। आईआईटी कानपुर ने हाल ही में कृत्रिम वर्षा पर पायलट प्रोजेक्ट किया है। कृत्रिम वर्षा के बादलों में ठीक ठाक पानी होना ज़रूरी है, तभी वर्षा हो सकती है। कृत्रिम वर्षा की ज़रूरत प्रदूषण को कम करने में, सूखे से निपटने में और बर्फबारी करवाने में किया जाता है। वैसे मैं आपको बता दूं, कृत्रिम वर्षा इतना असरजनक है कि प्रदूषण चुटकियों में गायब हो सकता है।